भारी दिल्ली के नरेला में सिंग्दी थालत में कुवे में मिला युवक कस्थाओ कुवे में लास मिलने से फैली संसनी दो दिन से था युवक लापता मिर तक मुर्शी दालम 11 पोकिट का रहने वाला नरिला चेतर में CPG कॉलेज के पीछे जाड़ियों में कूवे मी मिला मुर्शी दालम का साउ परीजनों की माने तो मुर्शी दो दिन से था लहा पता पुलिस में दो دिन पहले ही सिकायद दरज करवा दी थी मुर्शीद दो दिन पहले घर से दवाई लेने के नाम पर निकला था जब नहीं लोटा तो परीजोंनों ने पुलिस में सिकायद दी पुलिस ने मामला दरज कर तलास भी शुरू कर दी थी आज पुलिस को कोल मिली जब मोके पर पहुँची पुलिस तो साव मुर्शीद का था अब जाज का विश है कि मुर्शीद की हत्या की गई है या खुद गिरा है पुलिस जाज कर रही है पुलिस की जाज में पता चला कि मिर्टक का नाम मुर्शीद है और उमर 30 साल की है और पास के ही नरेला 11 पोकिट का रहने वाला है जो की दो दिन पहले घर से दवाई लेने निकला था लेकिन वापस नहीं आया जिसके बाद मुर्टक के प्रिजनों ने थाना नरेला में इसकी सुचना दी थी फिलाल मुर्शीद की मोत के काणों का अभी तक पता नहीं चल पाया और ये अभी जाज का विशे है जो की पोस्माटाइम की रिपोर्ट के बादी साप हो पाएगा की आखिर मोत का काण क्या था फिलाल पुलिस ने सव को कबजे में लेकर सव को पोस्माटाइम के लिए भेज कर नरेला थाना पुलिस मामले की जाच में जूटी है सब्सक्राइब ना मेरा नम मनिश ठाकरान है पूरा मैं इस पर कैट्स पर एम्ट्री पारमेटिक सर्य वते क्या वह लिए अपको सरा में कोल मिली थी कि सीपीज के बैक साइड में पेशेंट है कोई वह कुवे में गिर गया है उसके बाद हमें बोला गया कि आप जल्दी से क्या नम आपका नदीम नदीम जी क्या मामला है यह कों थे जो एक्षार हुए सर मेरे जी जाते हैं वह बारा बजे परसु से गए थे कि मैं दवा लेकर मैं सिस्टर को बोला कि आप खाना बनाओ मैं आ रहा हूं दवा लेकर फिल गए तो सराही नहीं आज यह बोड़ी मिली च्छा करते थे सरे से कॉंग्रेट में चलाते थे गाड़ी राही में राइव में आसर तो परसो कितने वजे गर्शे निकले थे बारा बजे सर दो फेर को हाँ सर तो उसके बाद आज इसका शोब मिला है नहीं कहा मिला सर यहां इसी पीजी पॉलिज के पास बच्चे भी इ करता है